अस्सलाम वालेकुम जी फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है <clears throat> Dipolar polarization या फिर इसको हम ओरिएंटेशन polarization का नाम देते हैं। हमने polarization एंड dielectrics को लास्ट वीडियो में स्टडी कर लिया था। अब उसकी तीन टाइप्स हैं। पहली टाइप्स को भी हमने स्टडी कर लिया हुआ है और इलेक्ट्रॉनिक दूसरी टाइप है Ionic polarization, जो अब जो थर्ड टाइप है वो हमारे पास है डाइपोलर और या फिर Orientational polarization है। इसी वीडियो में हम जो Langevin Theory of Polarization होगी पोलर dielectrics में उसको भी स्टडी करेंगे, यानी कि इसका जो इस टॉपिक का जो रिजल्ट होगा वो Langevin Theory पर ख़त्म होगा। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले <clears throat> सबसे पहले देखें कि ए, हमने जब last second third last video में हमने ये स्टडी किया था कि dielectrics क्या होती हैं, इसकी टाइप्स कितनी है, पोलर है या नॉन पोलर है, या फिर सॉलिड फॉर्म है या लिक्विड फॉर्म है या गैसेस फॉर्म है। ये डाई डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल को हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। ओके, तो अब हम एक <clears throat> जनरल ओवरव्यू लेते हैं कि ये हम कहते हैं कि हमारे पास ये डाई इलेक्ट्रिक है। ओके, क्या है? डाई इलेक्ट्रिक है। तो अच्छा, डाई इलेक्ट्रिक कौन सा है? डाई डाइपोलर वाला है। अब डाइपोलर वाला कौन सा है, इसका मतलब क्या है कि रैंडमली यानी कि इसमें होते हैं कि ये देखिए हमारे पास है, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। तो ये इनके रैंडमली एक दूसरे के होते हैं, जिनका ओवरऑल जो रिजल्ट होता है वो एक ज़ीरो होता है, क्योंकि एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे होते हैं। लेकिन जब इसको हम एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो ये अपने आप को अलाइन करने की कोशिश करते हैं इस तरह। ओके, सभी सभी इस तरह अपने आप को इन दी फॉर्म और अप्लाइड इलेक्ट्रिक फील्ड की फॉर्म में अलाइन करना शुरू कर देते हैं। और यहाँ हंड्रेड परसेंट अपने आप को ये जो मालिक्यूल डाई इलेक्ट्रिक के अंदर मौजूद हो या डाई डाइपोलर के अंदर जो मालिक्यूल होते हैं ये अपने आप को हमेशा हंड्रेड परसेंट अलाइन नहीं करते, बल्कि इसमें इस यहाँ ऐसे भी कुछ होते हैं, कुछ ऐसे भी होते हैं, यानी कि मुकम्मल तौर पर यहाँ इसका और इसके दरमियान ज़ीरो मुकम्मल हमेशा ज़ीरो एंगल नहीं बनता, कभी कभी एंगल बड़ा भी होता है, छोटा भी होता है। ओके हो गया। खैर, तो अब हम कहते हैं ये हमारे पास क्या है, डाई इलेक्ट्रिक है। तो इस पर चलिए यहाँ ही ले लेते हैं, हमने इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड को अप्लाई किया हुआ है, इसको अप्लाई किया हुआ है इलेक्ट्रिक फील्ड को। तो इसको मैं इस तरह लिख सकता हूँ, ये हमने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया हुआ है, तो ये डाई इलेक्ट्रिक का है। ओके, तो अब ये हमारे पास पॉजिटिव क्यू है और ये नेगेटिव क्यू है, यानी कि इसमें से हमने एक मालिक्यूल अब हम स्टडी कर रहे हैं। तो अब ये फोर्स इधर लगेगी और इधर की फोर्स इधर लगेगी, ओके हो गया। और इधर हमारे पास एंगल थीटा बनेगा और ये यहाँ से लेकर यहाँ जो हमारे पास ये डिस्टेंस डी है, यहाँ हमने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दी हुई है। तो यहाँ क्या होगा, जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, टॉर्क प्रोड्यूस होगा, यानी कि टॉर्क प्रोड्यूस होगा, यानी मतलब क्या है, जो फील्ड अप्लाइड करेंगे तो थर्मल फोर्सेज वो एक दूसरे को अपोज करेंगे। इस डायरेक्शन में थर्मल फोर्स होगी, ये इस डायरेक्शन में होगी, थर्मल फोर्स एक दूसरे को अपोज करेंगे तो इधर टॉर्क क्रिएट होगा। ओके, और हम जानते हैं torque is equal to P cross E होता है और पी ई साइन थीटा होता है। इसी तरह जो, जो, ये जो मेरे पास ये वाला है साइन थीटा है और ये थीटा क्या है, एंगल है, एंगल है between direction of field and moment, dipole moment के लिए मेरे पास ये कि ये तमाम चीज़ें हैं जो हमने लास्ट वीडियो में कई मरतबा स्टडी करते आ रहे हैं, लास्ट सेमेस्टर्स में बार बार इन्हीं चीज़ों को स्टडी करते आ रहे हैं। ओके, तो इसी तरह अगर हम पोटेंशियल एनर्जी की बात करें, पोटेंशियल एनर्जी का हम यू से भी डिनोट करते हैं या फिर पी इस तरह भी करते हैं, potential energy negative P E cos theta होता है। ओके, यानी कि यहाँ इसके दो पार्ट्स बन जाते हैं। ओके, तो अब वो दो, दो पार्ट्स किस तरह बनते हैं, ये हमारे पास है, तो ये हमारे पास थीटा एंगल बन गया है। तो जो हमारे पास डाइपोल मोमेंट है, डाइपोल मोमेंट क्या है, ये है ना, यहाँ का हमेशा जो डाइपोल मोमेंट होता है वो नेगेटिव क्यू से पॉजिटिव क्यू के, नेगेटिव से पॉजिटिव क्यू की तरफ से होता है। तो ये नेगेटिव ये पॉजिटिव है, तो डाइपोल मोमेंट इस जानिब होगा। अब डाइपोल मोमेंट ये है, तो डाइपोल मोमेंट के दो पार्ट्स बनेंगे, एक ये कॉस पार्ट बनेगा और ये साइन पार्ट बनेगा। ये साइन पार्ट को हम नेग्लेक्ट कर देते हैं क्योंकि हमारे इससे कोई कंसर्न नहीं होता, हम सिर्फ सिर्फ कॉस पार्ट को ही स्टडी करते हैं। डन हो गया। तो अब आइए हम थ्योरी पर। इस वीडियो में मैं थ्योरी थोड़ी थोड़ी ज़्यादा है इसलिए बर्दाश्त कीजिएगा, तो लेकिन है समझने वाली है थ्योरी। तो अब आइए मेरे पास क्या है, polarization है। क्या है polarization, मेरे पास ये फार्मूला है। ओके, तो अब ये फार्मूला कहाँ से आया और कैसे आया कि हमने इधर स्टैटिस्टिकल फिजिक्स जो हमने इस पर भी हम वर्क कर रहे हैं, इंशाल्लाह इसका भी मुकम्मल सीरीज बन जाएगी अनकरीब। स्टैटिस्टिकल फिजिक्स होती है, अब आजकल इसको पाकिस्तान में सेवन सेमेस्टर में स्टडी करवाया जा रहा है, अदरवाइज इसको पहले पाँचवें सेमेस्टर में स्टडी करते थे, अब इसको हम सातवें सेमेस्टर में स्टडी करते हैं स्टैटिस्टिकल फिजिक्स। तो अब जो स्टैटिस्टिकल फिजिक्स है उसकी मदद से हमने ये फार्मूला लिखा हुआ है। अब ये कहाँ से आया, कैसे आया, इसकी हम डिटेल में नहीं जाना चाह रहे हैं। ओके, यानी कि क्या है ये मेरे पास क्या पी क्या है, dipole moment per unit volume है। क्या है, dipole moment per unit volume है। और जो ये वाला पार्ट है, इतना सा पार्ट है ये वाला, तो ये वाला पार्ट है, ये क्या है, total dipole moment due to all dipoles है। ओके, और ये हमारा पार्ट कौन सा है, ये टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, ये टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स है। ओके, या टोटल नंबर ऑफ डाइपोल्स कह लें। ओके, तो ये टोटल डाइपोल्स है और ये क्या है, टोटल डाइपोल मोमेंट है। ये डाइपोल मोमेंट है और ये डाइपोल कह लें या पार्टिकल्स कह लें की बात है। ओके, तो ये हमारे पास है। तो अब ये हमारे पास बेसिक इक्वेशन बन चुकी है।
और जो मेरे पास ये वाला पार्ट है इसको हम क्या कहते हैं, ये हमारे पास जो हमारे पास डाइपोल मोमेंट है ये अपने पास पोटेंशियल एनर्जी भी क्रिएट रखता है, जिस तरह भी हमने ये कहा था ये वाला। ओके, तो जब इसको हम ओपन करेंगे तो हमारे पास कॉस थीटा आता है, इसका ये साइन थीटा है, ये कॉस थीटा आता है, तो यहीं से हम कॉस थीटा की वैल्यू करेंगे। खैर इसको हम कह देते हैं, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर क्या है, वन इक्वेशन है। तो अब इस इक्वेशन से हम इस इक्वेशन में आ जाते हैं। ओके, यानी कि क्या किया है, ये जो हमारे पास ये एक दूसरे कैंसिल हो जाएगा। तो जब हम हमारे पास ये वाली टर्म है U E over K T, इसको हम इक्वल कर देते हैं, ये हमारे पास ए की इक्वल है। ओके, तो यहाँ हमारे पास इसकी जगह हम ये ए वैल्यू लिख देंगे। ओके, बल्कि हम ऐसा कर कहते हैं कि जो हमारे पास है यू ई ओवर जो के टी है ये इज इक्वल टू क्या है, ए है। तो यहाँ से हम यू की वैल्यू निकालेंगे जो कि ए के टी ओवर ई है, ई होगा, म्यू ई होगा। ओके, सॉरी ई है हमारे पास, ये वाला है। तो अब क्या किया है, इसको हमने ए, ए, वन ए की इक्वल कर दिया है और ये म्यू है, इस म्यू की वैल्यू यहाँ से ये म्यू की वैल्यू हमने ये लिख दी हुई है। ओके, तो बस मैनेज किया है और कुछ नहीं किया इसमें जो है। तो अभी इस ए को हम अंदर ले जाएंगे तो हमारे पास इक्वेशन में, इस इक्वेशन में हम कुछ सब्स्टिट्यूशन करेंगे कि जो हमारे पास होगा ए कॉस थीटा, इसको हम एक्स की इक्वल कर देंगे। तो इसको जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, यानी इधर भी डी को डी को एक्स आएगा, तो इस यहाँ से हम ये साइन थीटा डी थीटा की ये वैल्यू निकाल लेंगे। अब साइन थीटा डी थीटा क्या है, ये भी साइन थीटा डी थीटा ये भी है, तो अब ये वैल्यू हम ऊपर पुट कर देंगे तो हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगी। इस इक्वेशन से हम इस इक्वेशन में इजीली आ जाते हैं। ओके, तो यानी कि क्या किया है कि साइन थीटा डी थीटा की ये जगह ये वैल्यू पुट की है और ए कॉस थीटा की जगह एक्स वैल्यू पुट की है ऊपर वाली इक्वेशन में। तो पुट करने से हमारे पास ये इक्वेशन ऑब्टेन होगी, इस इक्वेशन से हम इस इक्वेशन में आ गए हैं। ओके, यानी कि ये एक्सपोनेंशियल है, एक्सपोनेंशियल को हम ए की फॉर्म में लिख सकते हैं और ये हमारे पास पावर है और ये कॉस थीटा ए कॉस एक्स है, तो ये हमारे पास जो ये पूरी टर्म ए ये इसकी इक्वल हो जाएगी, ये वाली इसकी इक्वल हो जाएगी और यही हमने इधर लिखा हुआ है, इधर भी हमने यही लिखा हुआ है। तो अब इस इक्वेशन से हम इस इक्वेशन में आ जाएंगे। अब ये हमने क्या किया है कि जो हमारे पास इसको हमने इंटीग्रेट कर दिया हुआ है। ओके, साथ में क्या किया, इंटी ये देखना हमारे पास इंटीग्रेशन है, तो इंटीग्रेशन भी इसको हमने इंटीग्रेट कर दिया हुआ है। तो अब यहाँ इस स्टेप से हम इस स्टेप में क्या किया है, ओनली जो वैल्यूज़ है वो हमने पुट कर दी हुई हैं। ओके, तो अब ये इस ये इक्वेशन है, इस इक्वेशन से हम इस इक्वेशन में आते हैं। क्या किया है कि जो ए है सिर्फ उसको बाहर निकाल दिया, यहाँ से भी ए को बाहर निकाल दिया, यहाँ से भी ए को बाहर निकाल दिया हुआ है, और यहाँ से जो हमारे पास ई है माइनस उसको हमने कॉमन लिया लिया तो हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ भी टू से, यहाँ भी टू से और यहाँ भी टू से डिवाइड कर देंगे, तो जो हमारे पास होगा ये हमारे पास कॉस हाइपरबोला बन जाएगा, ये साइन हाइपरबोला वैल्यू बन जाएगी और ये हमारे पास साइन हाइपरबोला, तो ये हमारे पास इक्वेशन है। ओके, तो अब ये इक्वेशन है, इस इक्वेशन को हम या ऐसे लिख सकते हैं, यानी कि साइन को इससे से भी डिवाइड किया, इससे भी डिवाइड, ये सेम है तो ये वन आ जाएगा, तो ये कॉस ऊपर साइन नीचे, तो हमारे पास कॉट बन जाएगा। ओके, तो यहाँ से हमें जो यू ओवर ए है ये किसके इक्वल है, इसके इक्वल है के टी, यानी कि के T over E U over A के इक्वल है, यानी कि वही फार्मूला यूज़ किया जो हमने इधर लिखा था, ये वाला, इसी फार्मूले को हमने यूज़ किया तो हमारे पास यू ओवर ए आ चुका है। ओके, तो अब हमने यू ए को अंदर डिवाइड कर दिया, ये ए से कैंसिल हो जाएगा, वन ओवर ए बन जाएगा, हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगी। ओके, तो अब जो हमारे पास है इस पूरी टर्म को हम ए के इक्वल कर देते हैं और यही हमारे पास Langevin theory of polarization है इन पोलर डाई इलेक्ट्रिक्स में हमारे पास। ओके, तो ये तो है अलग सा टॉपिक्स है, लेकिन हमने डिराइव कर लिया हुआ है कि जो derivation है Langevin theory का polarization की वो क्या है। ओके, तो अब यहाँ दो तीन यानी कि हम कह सकते हैं कि कंडीशन है। पहले क्या है कि अगर हमारे पास ए की वैल्यू ग्रेटर है, ए की वैल्यू क्या है हमारे पास ग्रेटर है, तो उस वक्त जो हमारे पास Langevin होगा, ओके, तो वो हमारे पास वन की इक्वल होगा। क्या होगा, एल ए, सॉरी इधर हमारे पास ये हमारे पास इधर एल आएगा, L A mu L A. तो जब हमारे पास ए की वैल्यू ग्रेटर होगी तो एल इज वैल्यू हमारे पास क्या होगी, वन होगी, तो ये वन वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो हमारे पास P is equal to mu हो जाएगा। ओके, अगर लेस देन वन है तो एल ए की वैल्यू ए ओवर थ्री हो जाएगी। ओके, तो ये वैल्यू हम यहाँ पुट करेंगे तो हमारे पास ये क्वेश्चन बन जाएगी। ओके, तो अब यहाँ म्यू है, म्यू की वैल्यू हम ये है, ए को इधर ले जाएँ तो हमारे पास ये वैल्यू है, तो ये वैल्यू को हम इधर पुट करते हैं, बल्कि जो हमारे पास म्यू है ये वाला है, सॉरी ये म्यू ए ओवर थ्री है, तो म्यू ओवर ए थ्री वैसे का वैसे। अब ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे, ओके, यहाँ से निकाल लें या फिर यहाँ से निकाल लें, ये वैल्यू लिखी हुई है, तो ये वैल्यू हम यहाँ पुट कर देंगे। तो जब ये वैल्यू हम यहाँ पुट कर देंगे तो हमारे पास ये क्वेश्चन बन जाएगी। ओके, तो जो P है ये हमारे पास इसकी इक्वल है, ये हमारे पास क्या है, पोलराइजेबिलिटी ऑफ ओरिएंटेशन या फिर Dipolar Polarization है। ओके, तो ये हमारे पास इक्वल है, जो ये, ये नॉट, ये नॉट किसको शो कर रहा है, Orientational Polarization को शो कर रहा है। तो ये इधर हमारे पास ये ई, ई से कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। तो यही आज का हमारा टॉपिक था। तो जब हमारे पास ये है, इसको हम Langevin फंक्शन का नाम देते हैं। ओके, अब यहाँ अगर इसके हम ग्राफ की बात करें तो ग्राफ में क्या जाता है कि ये हमारे पास A is equal to U mu E over K T है और ये हमारे पास Langevin फंक्शन है। तो अब क्या है, ये, ये इसका ग्राफ इस तरह बनता है। ओके, कि फर्स्टली इंक्रीज हो रहा है, फिर एक पॉइंट पर कांस्टेंट हो जाता है, मींस डाइपोल मोमेंट अपने आप को इलेक्ट्रिक फील्ड में अलाइन कर लेते हैं। ओके, तो वो पॉइंट ये है जिस पॉइंट पर ये कांस्टेंट हो जाते हैं।
ओके, हालांकि ऐसा बहुत नॉर्मली होता है कि जब हम dielectric को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो हंड्रेड परसेंट क्या हो कि ये तो तमाम डायपोल्स इस फॉर्म में आइए, इस फॉर्म में, इस फॉर्म में आइए, ये इस फॉर्म में। ओके, यहाँ पॉजिटिव है ना ये, और ये हमारे पास नेगेटिव है। ओके, तो जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड होगी इस डायरेक्शन में हो गया ना, तो डायपोल होगा, इधर नेगेटिव होगा, इधर पॉजिटिव होगा, इधर नेगेटिव, इधर पॉजिटिव, यानी कि ऑपोजिट होगा। तो ये अब बहुत कम चांसेस होते हैं। लेकिन अगर हंड्रेड परसेंट ये इन तमाम मालिक्यूल्स ने अपने आप को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अलाइन कर लिया हुआ है तो उस वक्त हमारे पास ये पॉइंट ऑब्टेन हो जाएगा। ओके, तो ये ग्राफ भी हमें ये शो करता है। तो अब अगर हम कॉट कॉट की बात करें कि कॉट को अगर हम लिखें इक्वेशन की फॉर्म में, कॉट है हाइपरबोला ए इज इक्वल टू, ये हमारे पास है, ये है ए थ्री ओवर पैंतालीस एंड सो ऑन। तो यहाँ इसको, यहाँ जो हमारे पास होगा लैंगविन फंक्शन, वो हमारे पास अप्रोक्सीमेटली इक्वल होगा ए ओवर थ्री के इक्वल होगा, यानी कि जो हायर टर्म्स होंगी उनको हमने कैंसिल कर दिया हुआ है। तो यही हमारे पास जो थर्ड टाइप थी polarization की, उस पर हमने अल्हम्दुलिल्लाह बात कर ली है। अगर हम बात करें कि टोटल जो polarization है वो क्या है, पहली टाइप थी हमारे पास electronic polarization, सेकंड क्या थी हमारे पास की मॉलिक्यूलर या जिसको हम आयन कहते हैं, और फर्स्ट थर्ड क्या है Dipolar, जो कि अभी हमने स्टार्ट की हुई है। ओके, तो ये हमारे पास इसकी वैल्यू ये है, ये हमारे पास ई आएगा इलेक्ट्रॉनिक वजह से, तो ये हमारे पास म्यू है, ये हमारे पास मॉलिक्यूलर है या Ionic लिखने एक ही बात है, प्लस है, तो ये इस यहाँ हमारे पास क्या आएगा one over three mu mu square E L over K T आ जाएगा। ओके, तो ये हमारे पास टोटल polarization की इक्वेशन हमने लिख दिया हुई है, इसके तीनों टाइप्स को इक्वेशन एक ही इक्वेशन के फॉर्म में लिख दिया हुआ है। तो यही आज का हमारा इतना सा टॉपिक था। जज़ाकल्लाह खैर।